हलो एन वेलकम मैं हूँ नीलम भेरा और आप देख रहे हैं टुडेइज जहां होता है आपका फिल्म इंडस्ट्री से डारेट कनेक्शन क्या लवरंजन की फिल्म में अज़ेदेवगन अब भी आ सकते हैं नजर कुछ समय पहले खबर आई थी कि लवरंजन की अगली फिल्म में रनवीर कपूर और अज़ेदेवगन के साथ नजर आने वाले हैं अज़देवगन और रनवीर कपूर के साथ लवरंजन ने जोर शोर से अपनी अगली फिल्म की गोशना की थी लेकिन पिछले दिनों अब वाहे शुरू हुई कि यह फिल्म अब डिबा बंध हो चुकी है क्योंकि अज़देवगन ने इस प्रोजेक्ट से अपने हाथ पीछे खीच लिये है अज़देवगन फिल्हाल बैक टू बैक फिल्मों में काफी जादा बीजी है इसलिए उन्होंने इस फिल्म से अपना किनारा भी कर लिया है वहीं अब खबरे सामने आ रही है कि अज़देवगन और मेकर्स की बीच स्टोरी लैन को लेकर डिफरेंस है जिसे लेकर बात अटक गई है दरासल लवरंजन की फिल्म में ऐसा कहा जा रहा था कि फिल्म में अज़देवगन रनवीर के साथ रनवीर के पापा के किरदार में दिखेंगे अज़देवगन का किरदार इस फिल्म में बहुत छोटा लेकिन एहम होगा और ऐसा भी कहा जा रहा है कि फिल्म में दीपीका होंगी तो जरूर लेकिन वह रनविर की लव लाइफ नहीं बलकि अज़ेदेवगन की प्रेमिका के रूप में दिखेंगी वैसे फिल्मेकर्स की तरह ये भी खबरे कन्फरम नहीं हुई है कि दीपीका पादुकान और अज़ेदेवगन एक दूसरे के अपोजिट होंगे खबरों के अनुसार बहुत जल्द इसको लेकर एक बड़ा ऐलान होगा इस रॉल के लिए तो पहले तो अज़ेदेवगन तयार थे लेकिन फाइनल स्क्रिप्ट को देखने के बाद उन्होंने फैंसला किया कि वो फिल्म में काफी जादा ओल्ड दिखेंगे ऐसे में उन्होंने मेकर्स को फिल्म में जरूरी बदलाव लाने को कहा है इसके लिए मेकर्स भी तयार हो गई हैं लेकिन कि आज़ेदेवगन के लिए इस स्क्रिप्ट को पूरी तरह बदल दिया जाएगा लेकिन पिछले दिनों ये खबरे आई थी कि आज़ेदेवगन ने इस प्रोजेक्ट से अपने हाथ पीछे खीच लिये हैं वैसे इस पर अभी official information नहीं आई थी अगर फिल्म के मेकर्स अज़ेदेवगन की बात माल लेते तो वो फिर से on board आ सकते हैं फिलहाल अभी फिल्म के मेकर्स और अज़ेदेवगन की team के members उन्होंने चुपपी बना कर रखी हुई है वहीं फैंस अज़ेदेवगन को फिर से इस फिल्म में साथ देखने के लिए काफी जादा बेसबरी से इन्पजार कर रहे हैं दीपीका पादुकॉन फिलहाल दीपीका मेगना गुलजार की फिल्म छपाक और कबिर खान की फिल्म 83 में रनवीर सिंग के साथ नज़र आने वाली हैं दौनों फिल्म में 2020 में रिलीज होंगी दिपिका का फिल्म 83 में रनवेर सिंग के साथ उनका किरदार पती पतनी का होगा तो इस अपडेट से जुड़ी आपकी जो भी राय है आप प्लीज हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं आप हमारी न्यूज को टुड़ेज टॉट कॉम पर भी देख सकते हैं और यूट्यूब पर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं थैंक यू सो मच की वाचिंग टुड़ेज फोर मोर न्यूज